गुली बुली और सोना जरोड के साथ जंगल के बीच वाले नदी के पास पिक्निक मनाने के लिए आए हैं नदी के किनारे आते ही ये लुक पिक्निक का सारा सामान जीप से उतार कर नीचे रखते हैं गुली कहता है हमें यहां आग जलाने के लिए लकडियों की जरूरत है चलो चल कर कहीं से लकडि लेकर आते हैं सोन कहता है तो फिर देर किस बात की चलो हम चारों लोग अलग अलग दिसाओं में जाकर लकडियां ढूनते हैं तो हमें लकडियां जल्दी मिल जाएगी अरे सोन तुम पागल हो क्या इतने खतरनाक जंगल में अकेले गूमना कोई बच्चों का खेल नहीं है अगर किसी जंगली जानवर ने हमें इस जंगल में अकेला देख लिया तो वो तो हमें गायब ही कर देगा सोन कहता है ये तुम कैसी बाते कर रहे हो बुली मैंने कब कहा कि हमें इस जंगल में घूमना है मैं तो कह रहा हूँ कि हमें यहां लकणियां ढूंडना है और वैसे भी इस जंगल के जानवरों को जादू थोड़ी ना आता है कि वो हमें गायब कर देगा रोड कहता है यारे सोन बुली के कहने का मतलब है कि जंगली जानवर हमें खाकर गायब कर देगा रहने तो रोड सोन को समझा कर कोई फाइदा नहीं है जाओ सोन तुम अकेले जाकर लकडियां ढूंडो और हम तीनों एक साथ जाकर लकडियां ढूंड कर लाते हैं हाँ हाँ तो उसमें क्या है गुली मैं तुम लोगों की तरह किसी जंगली जानवर से ड़ता थोड़ी ना हूँ मैं अकेले ही जाकर लकडियां ध्यूंड कर ले आउंगा तुम लोगों को कही जाने की जरूरत नहीं है यहीं खड़े रहकर मेरे आने का वेट करो चलो अब मैं चलता हूँ यह कहकर सोन यहाँ से जाने लगता है और यह लोग यहीं खड़े रहते है थोड़ी दूर आता ही सोन को नदी के पास एक मेढ़क दिखाई देता है जिसे देखकर सोन बहुत डर जाता है और तोड़ता हुआ गुली बुली और रोड के पास जाने लगता है सोन जैसे ही इन लोगों के पास आता है तबी गुली कहता है क्या हुआ सोन तुम तो कह रहे थे कि तुम किसी भी जानवर से नहीं डरते हो लेकिन एक मेड़क नहीं तुमें डरा दिया नहीं नहीं गुली तुम गलत समझ रहो मैं उस मेड़क से डरा थोड़ी न था मैं तो बस ये सोचकर वापस आ गया कि अगर मैं तुम तीनों को यहां अकेला छोड़ कर चला जाओंगा और मेरे जाने के बाद तुम लोगों के पास कोई जंगली जानवर आ गया तो तुम लो जैसे ही रोड इतना कहता है तभी सोन को कुछ दिखाई देता है जिसे देखते ही सोन कहता है वो देखो गुली बुली और रोड नदी के उस पर एक सूखा पेड़ है जिसके नीचे टूटी हुई लकडिया भी गिरी हुई है सोन की बात सुनकर गुली बुली और रोड भी सुखे पेड को देख लेते हैं रोड कहता है लेकिन गुली बुली और सोन तुम लोग नदी के उस पार जाओगे कैसे उसकी चिंता तुम मत करो रोड देखो यहाँ पर एक नाव रखा हुआ हम लोग इस नाव से नदी के उस पार चले जाएंगे और सुखे पेड की तरफ जाने लगते हैं और इधर रोड डब्बे के उपर बैटकर गुली बुली और सोन के आने का वेट कर रहा है कुछी दिर में ये लुक पेड के पास पहुंच जाते हैं गुली कहता है यहाँ तो बहुत ही कम लकडिया है इतने में हमारा काम नहीं चलेगा हमें और लकडियां तोड़ने के लिए इस पेड के उपर चड़ना होगा नहीं नहीं गुली हमें इस पेड पे चड़ने की कोई जरूरत नहीं है वो देखो वहाँ पर एक लकड़ी गिरा हुआ है और उस गुफा के पास भी कुछ लकडियां है मुझे लगता है कि हमें उस गुफा के अंदर जाकर देखना चाहिए जब उस गुफा के बहार कुछ लकडियां गिरी हुई है तो हो सकता है हमें उस गुफा के अंदर बहुत सारी लकडियां मिल जाए ये कहकर गुली बुली और सोन गुफा के पास जाने लगते हैं गुफा के पास आते ही ये लोग इस गुफा के अंदर चले जाते हैं इस गुफा के अंदर इन लोगों को बहुती ड्राबनी ड्राबनी आवाजे सुनाई देने लगती है सोन कहता है गुली बुली ये भूतो वाली डिराबनी आवाजे कहां से आ रही है मुझे इस गुफा के अंदर कुछ ठीक नहीं लग रहा है हमें यहां से वापस चले जाना चाहिए हाँ हाँ सोन तुम सही कह रहे हो चलो यहां से वापस चलते हैं ये कहकर जैसे ही ये लोग पीछे पलडते हैं तभी गुफा के दरवाजे के पास एक पत्थर गिर जाता है जिसके कारण इस गुफा से बाहर निकलने का रास्ता बंद हो जाता है इसका मतलब गुली बुली और सोन इस गुफा के अंदर ही फस गए गुली कहता है अब हम लोग इस गुफा से बाहर कैसे निकलेंगे पता नहीं हमारे इस गुफा के अंदर आने के बाद ही ये पत्थर नीचे क्यों गिरा हाँ गुली मैं भी यही सोच रहा हूँ पता नहीं अब हमारा क्या होगा गुली बुली और सोन को इस गुफा के अंदर वाले पत्थर को गिरायाए लेकिन चोचो चाल्ज के बारे में गुली-बुली और सोन को कुछ भी नहीं पताए चलो गुली-बुली इस गुफा के और अंदर चल कर देखते हैं हो सकता है आगे हमें इस गुफा से बाहर निकलने का कोई रास्ता मिल जाए ये कहकर ये लोग इस गुफा के और अंदर जाने लगते हैं इधर रोड बहुत परिसान हो रहा है क्योंकि इसे दूर दूर तक गुली बुली और सोन नहीं दिख रहा है लगता है रोड ने उन लोगों को सामने वाले गुफा के अंदर जाते हुए नहीं देखा था लेकिन जो भी हो रोड को जल्दी गुली बुली और सोन को ढूड़ना चाहिए तभी रोड ये सोचता है कि इसे उन लोगों को ढूड़ने के लिए इस नदी को तैर कर पार करना होगा क्योंकि नाव तो नदी के उस पार है लेकिन अच्छी बात तो यह है कि रोड को तैर ना आता है, यह सोचकर रोड यहां से आगे जाने लगता है कुछी देर में गुल्ली बुली और सोन को इस गुफा से बाहर निकलने का रास्ता मिल जाता है वैसे भी यहाँ एक भी लकडी नहीं है यह कहकर जैसे ही यह लोग पीछे पलटते हैं तो इन लोगों को कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसे देखकर इन लोगों के होस ही उड़ चाते हैं क्योंकि इन लोगों ने देखा कि पहाडों के उपर तो कोई ट्रेन वाला मॉंस्टर खड़ा है जो इन लोगों को घूर घूर कर देख रहा है लेकिन गुली बुली और सोन को यह नहीं पता है कि यह कोई ट्रेन वाला मॉंस्टर नहीं बलकि चोचो चाल्स है जो पहाडों के इस तरफ आने वाले सबी लोगों को मार कर खा जाता है तभी चोचो चाल्स दीरे दीरे गुली बुली और सोन की तरफ आने लगता है जिसे देखकर ये लोग बहुत डर जाते हैं और यहां से भागने लगते हैं भागते भागते सोन कहता है, अरे गुली बुली ये हम लोग कौन सी मुसीबत में फस गया, अब हमारा क्या होगा? चलो एक काम करते हैं बुली और सोन, इस पेड़ के उपर जो घर बना हुआ, इस घर के अंदर चलते हैं ये कहकर ये लोग इस घर के अंदर जाने लगते हैं तब ही चोचो चाल्स तेजी से आकर गुली को पकड़ लेता है और इससे अपने साथ कहीं लेकर जाने लगता है अरे ये क्या चोचो चाल्स तो गुली को लेकर जंगलों के अंदर चला गया ये देखकर गुली और सोन बहुत डर जाते हैं तो दोस्तो आपको क्या लगता है क्या चोचो चाल्स गुली को मार देगा या फिर गुली किसी तरह भच जाएगा ये सब हम लोग देखेंगे पार्ट टू में तो दोस्तों अगर आप पार्ट टू देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को प्रेस करके और नटिविकेशन पे आउन